अब होगा मार्केट में कांटे का टक्कर। जब तक इन तीनों कंपनियों, टेलीकॉम कंपनियां jio, Airtel और वोडाफोन को मनमानी करने थी, यानी कि अपनी मोनोपोली करनी थी, वो कर चुके हैं। अब हमारे सीर, हमारा सीर जो BSNL है, भारत संचार निगम लिमिटेड, वो वापस आ गया है। आखिर बाप तो बाप ही होता है। हमारे एक तरफ एक कहावत कही जाती है, आप लोगों ने भी शायद सुनी हो, अगर सुनी हो तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि सुबह का भूला अगर शाम को घर आ जाए तो उसे भूला नहीं कहते हैं। और अब हमें यह तय करना है कि हम लोग अगर BSNL का साथ देते हैं या नहीं देते। अगर हमारी सरकार यानी हमारी कंपनी, भारत की जो कंपनी है, अगर वो वापस आ चुकी है और उसके लिए हमारी साझेदारी की तो बहुत ज़रूरत है। अगर हम इसे सपोर्ट करेंगे तो डेफिनेटली जो कंपनियां अभी मार्केट में मोनोपोली कर रही है, जिनका एकाधिकार हो चुका है मार्केट में, जो मैं बात कर रहा हूँ jio की, वोडाफोन की और Airtel की, अगर हम लोग BSNL के साथ देते हैं तो डेफिनेटली BSNL आगे जाएगा और इन लोगों की जो मोनोपोली है वो धीरे-धीरे कम जरूर होते हुए दिखेगी। तो इसके ऊपर हम लोग विशेष बात भी करेंगे और यह भी बताएंगे कि किस तरह से BSNL अभी मार्केट में ऊपर आ रहा है और इसके प्राइस किस तरह से स्थिर हो जाएंगे और इनकी जो डेटा है उसकी स्पीड किस तरह से ये jio, वोडाफोन और Airtel से कंपेयर करके मार्केट में सबसे ऊपर निकल के आएगा। ठीक है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और हम आप लोगों को इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी अपडेट करवाते हैं कि कितने करोड़ रुपए इन्होंने अभी तक में इन्वेस्ट हो चुका है इस चीज़ को लेके और BSNL किस तरह से वापस, वापस आने वाला है। तो जैसा कि हम लोग आप लोगों को बता दें कि अभी जो मार्केट में जिस तरह से न्यूज़ चल रहा है उसी प्रकार सरकार टेली सरकारी टेलीकॉम कंपनी यानी कि भारत संचार निगम लिमिटेड यानी कि BSNL ने अपने 4G network की टेस्टिंग स्टार्ट कर दिया है। और ख़ास बात यह है कि BSNL ने इसके लिए टाटा कंपनी के साथ साझेदारी की है। BSNL की ओर से टाटा कंपनी यानी कि TCS, Tata consultancy service और टेलीकॉम रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, जिसको कि हम लोग सी डॉट के नाम से जानते हैं, सी डॉट के साथ कोलेबोरेशन किया है। इसका मतलब यह है कि अब कंपनी की ओर से बहुत ही जल्द आपको सुपर फास्ट इंटरनेट उपलब्ध करवाया जाएगा, जिसके बारे में jio, Airtel, वोडाफोन दूर दूर तक सोच भी नहीं सकते हैं कि अब हम किस तरह से सर्वाइव करेंगे। और आप लोगों को हम बता दें कि BSNL ने TCS और तेजस नेटवर्क से और TCS से लगभग में उन्नीस हज़ार रुपये करोड़, उन्नीस हज़ार करोड़ रुपए जो है लगभग में 4G network परिनियोजन का आदेश दिया गया है। अब आप कहेंगे कि इतनी सारी कंपनियां जो हैं अभी जो कि मार्केट में jio है, Airtel है और वोडाफोन है, वो बाकी कंपनियां तो 5G पे आ चुकी है और BSNL अभी तक 4G इन सब के बीच कैसे सर्वाइव करेगा। तो देखिए, समझने वाली बात यह है कि भले ही प्राइवेट कंपनियां 5G सेवाएं देना शुरू कर चुकी है, लेकिन क्या आपको वो आपकी उम्मीद जो है, आपकी उम्मीद पे वो खरे उतर रही है? क्या आपको हर जगह अभी 5G का सर्विस मिल पा रहा है? कहीं-कहीं आपको 4G से ही काम चलाना पड़ रहा है और वही 4G आपको अच्छा भी लगता है।
वहीं अगर देश की सरकारी कंपनी 4G नेटवर्क के साथ आपको सेवाएँ देकर लेकर आती है तो क्या आपको लग रहा है कि वो 5G से अच्छी होंगी? क्योंकि देखिए यहाँ पे सब कुछ आपको देखना पड़ेगा, प्राइस भी देखना पड़ेगा और इंटरनेट भी देखना पड़ेगा। और अगर हमें 4G की सेवाएँ अच्छी खासी मिल रही, नेटवर्क अच्छा मिल रहा है, तो बेहतर सी बात यानी अच्छी बात यह है कि 5G अभी देखिए पूरे भारत में तो लगा नहीं है, ठीक है, हर जगह 5G चल नहीं रहा है। अगर 4G अगर पूरे भारत में अच्छे तरीके से अगर सरकारी कंपनी हमें दे रही तो डेफिनेटली सी बात यह है कि BSNL आगे निकल के ही जाएगा, ठीक है। तो आप लोगों की देखिए जानकारी के मुताबिक से हम यह भी बता दें कि लगभग में हमारे जो भारत है ना उसमें 40 करोड़ यूजर्स अभी ऐसे हैं जो कि 2G नेटवर्क का इस्तेमाल कर रहे हैं और उनके लिए तो BSNL का 4G हमें लगता है कि किसी भी वरदान से कम नहीं होगा। और बात रही फिलहाल 5G की, तो 5G जो है अगले साल मतलब दो से तीन साल, भारत के अगले दो से तीन साल के अंदर जाकर वो 5G राष्ट्र पूरी तरह से बन सकता है, ठीक है। उसमें भी अभी दो तीन साल का समय लग सकता है। और देखिए अगर जो हमारे 40 करोड़ रेस्ट के कस्टमर है जो कि अभी 2G पे निर्धारित हैं, उन्होंने अगर 4G हम BSNL की तरफ से दे देते हैं पूरे भारत में, यह भी एक बेहतरीन सुविधा होगा। और आप लोगों को भी पता है देखिए अगर प्राइस बढ़ता है तो पूरे के पूरे भारतवासी को सफ़र करना पड़ता है, चाहे वो 2G चला रहा हो या 3G चला रहा हो। ऐसा नहीं है कि अभी jio और Airtel और वोडाफोन ने जो प्राइस लॉन्च किया है वो 2G वाले के लिए अलग किया, वो सबके लिए एक ही प्लान बना दी दी है। अगर आपको करना है तो कीजिए, नई नेटवर्क है तो उससे भी हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। जहाँ 2G है तो हमें उससे फ़र्क नहीं पड़ता, मगर रिचार्ज हम 4G का ही लेंगे या पैसा हम 4G का ही ले लेंगे। तो आपको बता दें कि देखिए BSNL ने पहले से ही जो है टाटा के साथ इसका टाई अप चल रहा था, इसके लेकर साझेदारी कर ली गई थी पहले से ही, मगर इसी बीच अब ये कंपनियां बहुत जल्द ही एक हज़ार अठारह गाँव में बेस्ट मोबाइल कनेक्ट कनेक्टिविटी को उपलब्ध कराने वाली है, क्योंकि फास्ट टेस्टिंग की शुरुआत हो चुकी है। इससे संकेत मिलता है कि कंपनी इसे जल्द पेश कर सकती है। BSNL ने यहाँ तक कहा भी है कि बहुत जल्द तहसील ऑफिस और जिलों को जोड़ने के लिए एक्सट्रीम लाइन कम्युनिकेशन स्थापित करने पर विचार कर रही है और इससे क्या होगा, डिजिटल कनेक्टिविटी भी आसान हो सकती है, ठीक है। और BSNL की तरफ से जो 4G नेटवर्क पे काम किया जा रहा है वो 5G स्पीड के साथ आने वाला है। BSNL की ओर से देश के कई जिलों में, कई भागों में 4G नेटवर्क पे काम किया जा रहा है। BSNL के पास अभी 4G नेटवर्क नहीं होने के कारण वो अपना कस्टमर तो धीरे धीरे खोते ही जा रहा है, लेकिन अभी जैसे वापसी हुआ है तो हो सकता है कि मार्केट इसका अच्छा पकड़ ले। यही कारण है कि BSNL लगातार 4G नेटवर्क पर काम भी कर रहा है और अब 4G यूजर्स यानी 4G नेटवर्क के जो यूजर्स हैं ना, तो उनके पास फास्ट इंटरनेट की सर्विस मिलने वाली है। और BSNL पहले ही होम ब्रॉडबैंड यानी कि F T T H fibre to the home market में अच्छा काम कर रही है। इसके अलावा केंद्र सरकार ने BSNL के लिए स्पेक्ट्रम निश्चित कर दिया है जो कि 4G के साथ साथ 5G नेटवर्क के ऊपर भी काम करेगा। ऐसे में कहना यह गलत नहीं है कि BSNL बहुत आगे की प्लानिंग करके काम कर रहा है। और आपको बता दें कि अगस्त में BSNL की तरफ से made in India 4G service लाई जा रही है। कंपनी की तरफ से 4G सर्विस की टेस्टिंग की जा रही है और दावा किया जा रहा है कि इसके बाद से 40 से 50 एमबीपीएस।
तक की स्पीड आपको देखने को मिल सकती है। और रिपोर्ट की माने तो पंजाब में अपनी सर्विसेज की शुरुआत करने के लिए BSNL ने टीसीएस और सी डॉट यानी कि टेलीकॉम रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के साथ कोलेबोरेशन किया है। BSNL का पायलट प्रोजेक्ट है पंजाब के अंदर 4G नेटवर्क के लिए और 8000 नए कस्टमर भी जुड़ चुके हैं। वरिष्ठ अधिकारी BSNL के जो अधिकारी उन्होंने बोला है कि सी डॉट की तरफ से नए 4G कोर के साथ पंजाब में एंट्री की जाएगी। और आपको बता दें कि BSNL को जो है 4G नेटवर्क के लिए टीसीएस, तेजस नेटवर्क और आईटीआई से सहयोग मिल रहा है। इसके साथ ही यह नेटवर्क 5G में भी बदल जाएगा। और तेजस नेटवर्क ने इस पर कहा है कि BSNL का नेटवर्क कई इलाके में लगाया गया है, जबकि सी डॉट अभी BSNL नेटवर्क पर उपलब्ध नहीं है, लेकिन देश भर में सुपर फास्ट इंटरनेट प्रोवाइड करवाने के लिए BSNL ने नए प्लान भी बना लिए हैं। तो मुझे लग रहा है कि आने वाले समय में ज़रूर आपको BSNL के साथ जुड़ना चाहिए और BSNL के हक में आप लोगों को भी खड़ा होना चाहिए। तो चलिए देखते हैं कि आपका विचार क्या है, तो अपने विचार इस कमेंट बॉक्स में ज़रूर रखिएगा। जिस तरह से BSNL आगे जा रही है, अगर हम लोग उसे साथ देते हैं तो डेफिनेटली आने वाले समय में BSNL एक अच्छी खासी टेलीकॉम कंपनी बन सकती है भारत की। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much for watching SabKuchinHindi. Bye bye and take care.